Okay, so let's move on to next thing कि अब marketing officer with Directorate of Marketing and Inspection with Ministry of Agriculture and Farmer Welfare के लिए syllabus क्या है, exam date क्या है, exam pattern क्या है, तो ये हम लोग थोड़ा सा एक बार हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। सो गाइस, सबसे पहली बात, यूपीएससी ने कोई syllabus डिस्क्लोज नहीं किया है। यूपीएससी ने कोई एग्जाम कब होगा ये भी डिस्क्लोज नहीं किया है। तो फिर how how this works, आपको ना इसके लिए यूपीएससी के जो रिक्रूटमेंट एग्जाम्स हैं उसकी स्टोरी आपको थोड़ा सा समझना होगा। तो एक यूपीएससी के नॉर्मल एग्जाम है, जैसे सिविल सर्विसेज है, एनडीए है, सीडीएस है, सीएपीएफ है, फॉरेस्ट ऑफिसर वाला एग्जाम है, तो ये सब होते हैं नॉर्मल एग्जाम। फिर एक होते हैं रिक्रूटमेंट एग्जाम, जो कि रिक्वायरमेंट बेस्ड है, नीड बेस्ड है। किसी मिनिस्ट्री के पास कुछ वैकेंसीज हैं, दो चार पाँच दस पंद्रह बीस, तो उनका वन टाइम एग्जाम होगा, but they are not regular, they are not held every year, उनको बोलते हैं रिक्रूटमेंट एग्जाम्स। ठीक है, अब जो रिक्रूटमेंट एग्जाम्स होते हैं उनमें कई बार तो यूपीएससी पहले डिसाइड कर लेता है कि इसका मैं एग्जाम करूंगा और फिर उसका एक syllabus भी डिस्क्लोज कर देता है। कई बार यूपीएससी क्या करता है कि syllabus डिस्क्लोज नहीं करता है। फिर यूपीएससी क्या करेगा, जैसे आप लोगों के साथ किया Marketing Officer के लिए नोटिफिकेशन आया, अब नोटिफिकेशन आने के बाद यूपीएससी क्या करता है कि अब सब लोग इसका फॉर्म भरेंगे। सो जब लोग फॉर्म भरेंगे तो फॉर्म भरने के बाद यूपीएससी देखता है कि इसमें जितने एप्लीकेशंस आए हैं मैं उनको क्या मैं मैनुअली शॉर्टलिस्ट कर सकता हूं। अगर मैनुअली शॉर्ट अगर नंबर एप्लीकेशन कम है तो यूपीएससी मैनुअली शॉर्टलिस्ट कर लेता है और उसमें रिटन एग्जाम नहीं होता है। ऑन the other hand अगर नंबर ऑफ एप्लीकेशन काफी ज्यादा है, जो कि आपके केस में होंगे क्योंकि एलिजिबिलिटी आपकी इतनी आसान है, तो उस केस में यूपीएससी अपना रिटन एग्जाम कंडक्ट करता है। तो इसमें क्या होता है, अभी जैसे फॉर्म भरे गए, फिर कुछ महीनों बाद UPSC will come out with another notification जिसमें यूपीएससी बताएगा आपका इस दिन इतने बजे एग्जाम है और उसी नोटिफिकेशन में लिखा होगा कि आपका syllabus क्या है। सो यूजुअली जो वो वाला नोटिफिकेशन है वो Exam Date के अप्रोक्सीमेटली एक डेढ़ महीना पहले ही आता है। इसका मतलब क्या है कि अगर आप उस डेट का वेट करोगे अपना तैयारी करने के लिए या syllabus को कवर करने के लिए, तो आपको एक डेढ़ महीने का समय मिलेगा। सो, इसलिए इन सारे एग्जाम्स में हमें हम क्या करते हैं कि ये वाला एग्जाम पहले यूपीएससी ने कब किया, उसमें क्या syllabus था, उसको लेके लोग ऐसे पढ़ाई करते हैं। This happens in ALC या एडमिन ऑफिसर, सब में ये वाला सिस्टम ऐसे काम करता है यूपीएससी का।
अब इस वाले एग्जाम में क्या है, इस वाले एग्जाम में तो ये वाला एग्जाम कभी पहले हुआ ही नहीं है, ये फर्स्ट टाइम हो रहा है, और न ही इसके लिए कोई पुराना पेपर किसी के पास अवेलेबल है, ठीक है। सो, अब दो तीन बातें हमें समराइज करनी होंगी। पहली बात, क्या इसका, क्या इसका एग्जाम होगा? यस, हंड्रेड परसेंट इस वाली वैकेंसी का एग्जाम होगा। क्यों? क्योंकि थर्टी थ्री वैकेंसीज हैं और काफी मल्टीपल ऑफ थाउजेंड्स ऑफ लोग फॉर्म भरेंगे, तो यूपीएससी का एग्जाम करना ही पड़ेगा। वो लोग एक एक करके शॉर्टलिस्ट नहीं कर सकते, उनके पास न, न इतना बैंडविड्थ है और नहीं कोई ऐसा क्राइटेरिया बनेगा कि जिससे कुछ लोगों को तुम मना कर दो, कुछ लोगों को डायरेक्टली आप इंटरव्यू के लिए बुला लो। तो हंड्रेड परसेंट इसका रिटन एग्जाम तो होगा। अब रिटन एग्जाम होगा तो इसका मतलब syllabus इसका बनेगा और इसका syllabus बन के बाद में हमारे पास आएगा, जो यूपीएससी हमें एक दूसरे नोटिफिकेशन से हमें वो बाहर निकालेगा, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, हम उस syllabus को अभी गेस कर सकते हैं। So we can create a boundary of expected syllabus based on what, based on कि इस वाले जॉब प्रोफाइल की रिक्वायरमेंट क्या है, इस वाले जॉब के लिए एलिजिबिलिटी किस तरह की है, और इस तरह के जो बाकी रिक्रूटमेंट एग्जाम हैं उनसे हम क्या सीख सकते हैं फॉर दिस एग्जाम जो बाकी यूपीएससी एग्जाम करता है। सो, इन तीनों चीजों को मिला के हम एक बाउंड्री ऑफ syllabus हम लोगों ने एट Human Peritus हम लोगों ने बनाया है। I will share that with you कि क्या क्या आपको इसके लिए पढ़ाई करना है, ठीक है। And guys this is based on our wisdom of around more than ten years. इतने सारे यूपीएससी आरटीज होते हैं, ऐसा नहीं है कि हम जो बताएंगे वही syllabus यूपीएससी करेगा, उसमें कुछ कुछ आगे पीछे भी होगा, बट हमारा गेस है कि सेवेंटी एट्टी परसेंट टॉपिक्स हम will be right on them. उसके अलावा यूपीएससी जो करेगा वो कुछ कुछ चेंजेस भी होंगे। अब हमने जो अपना कोर्स बनाया सारा for this marketing officer UPSC के लिए, हमने based on this expected syllabus ही बनाया है, ठीक है। अब मान लो यूपीएससी जब नोटिफिकेशन लेके आएगा उसमें कुछ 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 चेंजेस होंगे, तो उनका क्या होगा? So guys it's our responsibility उन सारे टॉपिक्स के लिए जो जो चेंज होगा उसके लिए हम लोग ही आपको एक रिवाइज्ड uh, उसके लिए जो रिक्वायरमेंट है आपके कोर्स का, कंटेंट का, हम उसको will give that to you. तो इट्स our responsibility, मतलब यूपीएससी बाद में syllabus डिस्क्लोज करेगा, उसमें जो जो नई बातें आएंगी और डेफिनेटली आएंगी, ऐसा नहीं है कि हम उसके लिए हमें भगवान ही होना पड़ेगा एग्जैक्ट गेस करने के लिए, जो कि हम नहीं हो सकते, but seventy eighty percent will be there and will also have good idea कि, and I also share with you कौन से टॉपिक तो पक्का होंगे ही होंगे, कौन से जिनमें थोड़ा डाउट है, I will share that with you. Accordingly आपको अपना तैयारी शुरू करना है। अगेन कुछ लोग ऐसा बोल सकते हैं कि syllabus आ जाने के बाद ही तैयारी शुरू करेंगे, पर तब तक आपको काफी देर हो जाएगी, क्योंकि the gap between disclosure of syllabus and the exam date is very less. एक से डेढ़ महीने का टाइम होगा, इतने टाइम में आप नहीं कर पाओगे, आपको अभी से ही करके इसको आगे बढ़ना होगा।
सो syllabus का बाउंड्री मैं अभी आप लोगों का मैं बना देता हूं, ठीक है। सो बिफोर that एक बार Exam Pattern क्या होगा आपका, जो कि यूपीएससी के जितने भी आरटीज हैं उसका पैटर्न है वही इसका होगा। उस उसमें क्या होता है आपके इसमें you will have objective type paper, एक ही पेपर होगा जिसमें 120 सवाल होंगे, हर एक सवाल 2.5 मार्क्स का होगा। इसका मतलब आपका 300 मार्क्स का आपका रिटन एग्जाम होगा। इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा जो कि 100 मार्क्स का होगा। टोटल आपके 400 मार्क्स में से आपकी फाइनल कट ऑफ आपकी बनेगी, ठीक है। सो मोटा मोटा अगर आप देखो तो 75 is to 25 का वेटेज है between written exam and interview. तो 120 का जो रिटन एग्जाम होगा सवालों का, इसमें वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग भी होगी। इसका मतलब आप तुक्के नहीं मार पाओगे, कोई आता है तो तभी आप इसका एग्जाम अच्छे से कर पाओगे, ठीक है। अब 120 में से किस तरह का syllabus होगा जो जो आपको पढ़ना है। So let me create a boundary of the keyword जहां से आपका पेपर, जहां से आपका syllabus जो बन सकता है, ठीक है। <clears throat> सबसे पहले आपको क्या, सबसे पहले आपको क्या, क्या आपको करना है, मार्केटिंग Management, मार्केटिंग Management, और पूरा मार्केटिंग Management आपको अच्छे से पढ़ना होगा, including marketing research, consumer behaviour, पूरा प्राइसिंग, प्रमोशन, पूरा जो भी मार्केटिंग का कोर्स होता है वो आपको बिल्कुल अच्छे से करना होगा। This is going to be major portion of your, this is going to be major portion of your syllabus, ठीक है। Now let's come to second keyword. The second keyword which you will have is numerical ability and reasoning, जिसके 15 से 20 सवाल आएंगे। ये भी आपका आएगा ही आएगा, ये भी यूपीएससी के हर आरटी में आता ही है, इसको आप इग्नोर नहीं कर पाओगे। The third keyword is general English, या इसको इंग्लिश लैंग्वेज भी बोलते हैं। एंड इसके, इसके आपको आएंगे 120 में से 20 सवाल अप्रोक्सीमेटली इसके आएंगे, ठीक है। The fourth keyword, the fourth keyword is statistics, S T A T I S. अब स्टैटिस्टिक्स के अंदर क्या, introduction, tabular and graphical representation of data, data and its types, probability, probability distribution, hypothesis testing, ये रिग्रेशन, कोरिलेशन, ये सब भी आपके syllabus में होगा ही होगा, ठीक है। The fifth keyword is computer knowledge, computer knowledge. So guys ये भी आपके syllabus में डेफिनेटली होगा ही होगा, ठीक है। अब ये जो पांच कीवर्ड हैं इसकी प्रोबेबिलिटी इज वेरी हाई, ये सब तो आपके syllabus में होगा ही होगा, ठीक है। अब आते हैं कि ऐसे कौन-कौन से कीवर्ड हैं जो आपके syllabus में हो भी सकते हैं या जो जिनकी नहीं भी हो सकते हैं। ये पांच तो आपको करने ही करने हैं, आंख बंद करके ये तो आपको कर, ये syllabus तो आपको कवर करना ही है, ठीक है। सो जो इसके अलावा जो चीज है जो कि हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है, उसमें है economics, both micro and macro, उसके अलावा इंडियन पॉलिटी जिसको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी लोग बोलते हैं, ठीक है, और उसके अलावा स्कीम्स, गवर्नमेंट की schemes and current events, current events of both domestic and international. So ये जो तीन है कीवर्ड, ये, ये भी syllabus का पार्ट हो सकते हैं, but with lesser probability we can guess that. अब हमने जो Human Peritus के साथ हमने जो पूरा कोर्स बनाया है, that is based on this approach only, कि अभी आप एग्जाम से पहले ये पांच कीवर्ड का syllabus आपको अच्छे से कर लेना है। बाकी एग्जाम जब अनाउंस हो गया, डेढ़ महीने का टाइम होगा, उसमें हम बाकी चीजें भी देख सकते हैं। इनफैक्ट करंट अफेयर को भी मुझे यहीं ग्रीन वाले में रख देना चाहिए, पर ठीक है, काफी हमने सोच समझ के पूरा आपके लिए एक syllabus का हमने, हमने ये बाउंड्री बनाया है। अब, अब syllabus का बाउंड्री तो बन गया। अब गाइस होता क्या है कि अब यहां हमने लिख दिया मान लो न्यूमेरिकल एबिलिटी एंड रीजनिंग। अब जो इसका सवालों का जो डिफिकल्टी लेवल है वो, वो हम कैसे गेस करें? सो, अगर कोई कीवर्ड syllabus में है तो उसके बाद सारे एग्जाम में जो उसका लेवल ऑफ डिफिकल्टी है वो सेम होता है। मतलब कि अगर numerical ability and reasoning keyword आपके syllabus में है, so the level of difficulty of numerical ability and reasoning, the level of difficulty of numerical ability and reasoning is going to be same, चाहे वो ALC का एग्जाम हो, चाहे वो APFC का हो, चाहे वो एडमिन ऑफिसर का हो, चाहे वो Store Officer का हो, या कोई भी रिक्रूटमेंट एग्जाम हो, that is going to similarly English, English language. तो एक बार अगर कीवर्ड हमारा फाइनलाइज हो गया, फिर उसके बाद level of difficulty figure out करना मुश्किल नहीं है। इस तरह मार्केटिंग मैनेजमेंट किस, किस में आता है, जो ESIC DD exam marketing management आता है, उसके अलावा आपका एडमिन ऑफिसर है मार्केटिंग मैनेजमेंट आता है, कंप्यूटर नॉलेज तो काफी सारे मतलब एग्जाम्स में आता है। So that is how you will figure out कि लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्या है। सो, इस सारी सोच को लेके ही हम लोगों ने जो फॉर दिस एग्जाम हम लोगों ने अपना कोर्स बनाया है। So rather do one thing, rather do one thing, get in touch with our team, और आप उसमें आके आप एक दिन का ट्रायल लीजिए हमारी टीम के साथ पूरे कोर्स का, और उसमें समझिए कि कैसे क्या चीज़ बनाया है, क्या डिफिकल्टी लेवल है। सो वेबसाइट पे जाके you can get in touch and will enroll you for one day for free, and then you can make out कि कैसे हमने पूरे इस कोर्स को बनाया। इसके अलावा आपको ना इस सारे कोर्स को लेके आई एम श्योर कुछ डाउट्स भी होंगे, कुछ लोग हमसे एग्री भी करेंगे, कुछ, कुछ लोग हमसे डिसएग्री भी करेंगे। तो आप सभी लोगों का स्वागत है। आप इस यूट्यूब वीडियो के नीचे कमेंट में भी आप लोग लिख सकते हैं अगर हमसे कुछ, अगर कुछ ऐसी बात है कि हमें लगता है कि जिसमें करेक्शन का नीड है, will also make correction, so please feel free do let us know. अब इस वाले कोर्स को लेके हमारा क्या प्लान है, उसके लिए क्या करना है, इसके लिए बड़ा ही सिंपल है। uh, आप you, you have to go to website of Human Peritus, ठीक है। तो यहाँ मैं I just Google search Human Peritus, ठीक है।
And first result will come out. और इस वाले रिजल्ट में यहाँ हम लोगों ने लिखा हुआ है Marketing Officer यूपीएससी, और आप इस वाले लिंक पे जाएंगे and on this page you will see कि कैसे आपको एनरोल करना है, क्या क्या हम आपको देंगे और कैसे आप अपना तैयारी करके आगे बढ़ सकते हो। So guys with that note, thank you so much. कुछ भी डाउट है please do let us know and all the best. Thank you so much.